नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अमीत और आप देख रहे हैं शो अमीत की रेमेडीज दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सपने में साप देखने का मतलब क्या होता है दोस्तो सपने में हम कई तरह के चीजों को देखते हैं जगा को देखते हैं जीवों को दे सपने में साप को पकड़ते हुए या मारते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि आप अचानक धन प्राप्त कर सकते हैं या आपके दुश्मन पर आप विजय पा सकते हैं अगर आप सपने में साप को और नेवले को लड़ते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको क पानुनी लड़ाई लड़नी पढ़ सकती है कोट कचरी जानी पढ़ सकती है अगर आप सपने में साप के दाथ देखते हो तो इसका मतलब है कि आपको नजदीकी रिष्टेदार से हानी पहुच सकता है अगर सपने में साप को छट से गिरते हुए देखते हैं तो इसका मतलब कि घर में बिमारी आती है और कोट कचरी में हानी भी हो सकती है अगर सपने में साप का मास खाते हुए देखते हैं या मास देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपके घर में आपार धन आएगा परन्तु घर में धन रुकेगा नहीं अगर सपने में साप काटते हुए देखते हैं कि इनसान जल्दी ही किसी भयानक बिमारी का शिकार हो सकता है तो दोस्तों ये रहे साब से जुड़े सपने से कुछ टिप्स जो मैंने आपको बताई हैं ऐसे ही टिप्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो पर